नमस्कार दोस्तों, इस वक्त मौजूद हैं लहरपुर नगर पालिका में और हमारे साथ हैं राम लखन जायसवाल जी, जो कि यहाँ से चेयरमैनी का चुनाव लड़ रहे हैं। काफ़ी दिनों से प्रयास कर रहे हैं, लेकिन मैं इनसे बात करने वाली हूँ कि जो यहाँ की नगर पालिका की जो व्यवस्था है, किस तरीके से अगर चुनाव जीतने के बाद क्या कुछ बदलाव करेंगे, क्या कुछ नया करेंगे। तो सबसे पहले स्वागत है हमारे चैनल में आपका।
मेरा पहले बात तो मैं आपके चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।
चुनाव कब से तैयारी कर रहे हैं? इससे पहले भी आप चुनाव लड़े हैं या फिर पहली बार?
मैं इससे पहले तीन बार चुनाव लड़ चुका हूँ और इस बार मैं चुनाव लड़ता था मैं, लेकिन मैं दिल्ली चला जाता था।
अच्छा।
तो जनता में गलत एक मैसेज चला जाता था, लेकिन सात साल से इस कस्बे में मैं यहीं हूँ, मैं हॉस्पिटल पे भी काम कर रहा हूँ। सत्रह साल पहले पुराना हॉस्पिटल जो था, रास्ता टूटा पड़ा हुआ था, उस पर प्रयास किया बना। डॉक्टर लोग अपनी सीट पे नहीं बैठते थे, प्रयास किया, डॉक्टर लोग बैठने लगे, दवाइयाँ मिलने चालू हो गई। हमारे कस्बे के अंदर इतनी ज़्यादा गंदगी थी कि मैं एक ही कॉलोनी की अगर बात करूँ, काशीराम कॉलोनी में एक सौ छप्पन ट्राली मैंने गंदगी वहाँ से ये पच्चीस वार्ड हैं यहाँ पे।
टोटल यहाँ पे कितने वार्ड हैं? पच्चीस वार्ड।
जी जी।
राजनीति में आप कब से काम कर रहे हैं?
राजनीति में मैं, मुझे हो गया करीब बीस बाईस साल से मैं राजनीति में काम काम कर रहा हूँ।
किस पार्टी में ज़्यादातर आप काम किए हैं?
मैं पंद्रह साल तो मैं कांग्रेस में दिल्ली में रहा, पाँच साल मैं अरविंद केजरीवाल के साथ में रहा, चार साल से aimim पार्टी में ए, मैं काम कर रहा हूँ।
तो अभी फ़िलहाल के लिए जब चुनाव लड़ रहे हैं तो किस पार्टी से आपको समर्थन मिल रहा है?
aimim पार्टी से ही समर्थन है हमारा और वो हमारे सारे लहरपुर के जितने भी कार्यकर्ता वो भी हमारे साथ में और मैं पार्टी aimim पार्टी से ही चुनाव में लड़ूंगा।
जैसे कि अगर बात करें चेयरमैन चुनाव है और काफ़ी बड़े बड़े वादे लोग आते हैं लेकर के, लेकिन अगर आप चुनाव जीत जाते हैं, यहाँ की जनता अगर आपको चुनती है, तो जीतने के बाद क्या कुछ नगर पालिका का बदलाव करेंगे या कुछ नया क्या करेंगे?
जी। देखिए, हमारे कस्बे के अंदर जो राशन कार्ड की समस्या है, जिन लोगों के बनने चाहिए उनके नहीं बनते, जिन लोगों की विधवा पेंशन है, साठ साल है बनते हैं, उनमें दलाली हो जाती। तो नगर पालिका से कोई भी कार्य होगा जनता हित के लिए, दलाली मुक्त लहरपुर नगर पालिका को बनाना है। और हमारे हॉस्पिटल में महिला सुविधा कोई नहीं है, उस पर हमें काम करना है कि महिला सुविधा हो जाए। और गवर्नमेंट स्कूल हमारे कस्बे के जितने भी हैं, ज़ीरो हैं, उनको मैं इतना मुझे उनमें काम करना है कि पढ़ाई बहुत अच्छी हो जाए, पढ़ लिख के ही जनता कुछ आगे अपना कारोबार संभाल सकती है। गवर्नमेंट कॉलेज कोई कस्बे में नहीं है, जो हमारी बच्चियां पढ़ना चाह रही हैं या डॉक्टर, इंजीनियर या टीचर बनना चाह रही, उसके लिए हमारे कस्बे में 35 साल में जितने विधायक, चेयरमैन, संसद आए, किसी ने काम ही नहीं किया।
अच्छा, यहाँ पर अगर हम बात करें कि मौजूदा जो चेयरमैन थे, कौन थे यहाँ पे?
जासमीर अंसारी।
कितने दिन से हैं?
जासमीर अंसारी पंद्रह साल से हैं।
पंद्रह सालों में क्या कुछ बदलाव हुआ या इससे पहले क्या था और अब क्या है?
पर उनको काम जो करने थे, वो काम नहीं उन्होंने किए। जैसे हॉस्पिटल के पे काम नहीं किया उन्होंने, संसद रहे, विधायक रहे, चेयरमैन रहे, कोई कॉलेज पे उन्होंने काम नहीं किया।
इतने इतने सारे पद होने के बावजूद भी नगर पालिका लहरपुर की हालत जैसे कि तैसी है।
बस जैसे कि तैसी है हालत। अच्छा। गंदगी हमारे कस्बे में बता रहा हूँ कि एक सौ छप्पन ट्राली अगर एक कॉलोनी के अंदर निकल सकती तो पूरे मैंने पच्चीस सौ वार्ड की पर रात दिन काम किया तो पच्चीस सौ वार्ड में अब आपको करीब 40 परसेंट सफाई आपको दिखेगी।
अगर आप कुछ नया क्या करेंगे, क्योंकि चेयरमैन बहुत सारे आएंगे और जाएंगे, लेकिन आप कुछ नया क्या करेंगे जो जनता के हित में कार्य हो?
जो हमारे कस्बे के अंदर तालाब हैं उनमें दूषित पानी भरा हुआ है, उन तालाबों को मैं सुंदर तालाब बनाना है, जैसे कि वहाँ पे लोग जाएं टहलने के लिए, उन पे मुझे काम करना है। और कस्बे के अंदर हमारे जहाँ पाइपलाइन नहीं है, लोगों को पानी नहीं मिल पा रहा, सबसे पहले वो मैं काम कराऊंगा। कुछ हमारे कस्बे के अंदर करीब 40-50 ऐसे रास्ते हैं मस्जिद के पास या मंदिर के पास जो आज तक किसी ने सोचे ही नहीं, मैं उनको दुरुस्त करूंगा।
किस तरीके से प्रत्याशी जो है बहुत सारे वादे सामने लेकर के आते हैं।